Hello friends, welcome you to your study channel Ab Padhega India में। आज हम आपके लिए लेकर आए हैं सामान्य हिंदी का मॉडल टेस्ट पेपर, जो कि Platform Vol 2 का सेकंड मॉडल टेस्ट पेपर है। आ, ये हिंदी का है। जीएस के सारे मॉडल टेस्ट पेपर Bihar Daroga Mains करके हमारे प्लेलिस्ट में अवेलेबल है, वहाँ से जाकर आप देख सकते हैं। तो आइए स्टार्ट करते हैं। वॉल्यूम 2 का वन टू फिफ्टी क्वेश्चंस का सॉल्यूशन मैंने ऑलरेडी पहले के वीडियो में कवर कर रखा है। तो आइए देखते हैं क्वेश्चन नंबर 51 से। देखिए क्वेश्चन नंबर 51 हमारा क्या कह रहा है, विश्लेषण शब्द का विलोम होगा। तो विश्लेषण शब्द का विलोम होता है संश्लेषण। तो इसका सही आंसर हो जाएगा option number C. Next question देखिए 52, अत्यधिक का विलोम होता है। तो अत्यधिक का विलोम क्या होता है, अत्यल्प। तो इसका सही आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर बी। अब आइए नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं 53, ऋतु का विलोम क्या है? तो ऋतु का विलोम अनृत हो, होता है। तो इसका सही आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर बी। अब देखिए नेक्स्ट क्वेश्चन, मंजूर का समानार्थी शब्द है। तो मंजूर का समानार्थी शब्द क्या हो जाएगा, स्वीकार। आ, हमें स्वीकार है या हमें मंजूर है, एक ही चीज हुआ। तो इसका सही आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर सी। अब देखिए नेक्स्ट क्वेश्चन 55, सबसे सटीक सार्थक वाक्य चुनिए। संघर्ष मनुष्य को सफलता दिलाता है। संघर्ष बी ऑप्शन है, संघर्ष मनुष्य को उजाड़ता है, ये तो बिल्कुल ही गलत है। संघर्ष मनुष्य को भटकाता है, ये भी गलत है, सार्थक सब वाक्य नहीं है। ऑप्शन नंबर डी देखिए, संघर्ष मनुष्य को निखारता है, ये सटीक और सार्थक वाक्य है। तो इसका सही आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर डी। अब देखिए नेक्स्ट क्वेश्चन, क्वेश्चन नंबर 56, खुलेआम शब्द का सबसे सार्थक प्रयोग है। खुलेआम नगाड़े बज रहे थे, खुलेआम बरसात हो रही थी, खुलेआम बुराइयां हो रही थी, खुलेआम नाक बज रही थी। तो इसका सही आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर सी, खुलेआम बुराइयां हो रही थी। अब देखिए नेक्स्ट क्वेश्चन, नेक्स्ट क्वेश्चन 57 क्या कह रहा है, वाक्यांश के लिए एक शब्द से संबंधित कौन सा जोड़ा गलत है? तो देखिए, जिसका इलाज कठिन हो दुसाध्य सही है, जो मनुष्यता से दूर हो अमानुषिक ये भी सही है, जो कम खर्च करने वाला हो तो इसको अल्प व्ययी नहीं कह के मित व्ययी कहते हैं, जो कम खर्च करने वाला हो उसे मित व्ययी कहते हैं। तो यही जोड़ा गलत है, तो इसका सही आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर सी। अब देखिए नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं, क्वेश्चन नंबर 58, संगतकार का अर्थ है। संगतकार का अर्थ होता है गायक के साथ गाने वाला। तो इसका सही आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर सी। अब देखिए नेक्स्ट क्वेश्चन 59, जो एक स्थान पर टिककर नहीं रहता है वाक्य में के लिए एक शब्द कौन है? तो इसका सही आंसर हो जाएगा आपका यथावर।
ऑप्शन नंबर सी। अब नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए ऑप्शन सिक्सटी, जो अच्छे कुल में उत्पन्न हो इस शब्द समूह के लिए एक शब्द क्या है? तो जो अच्छे कुल में उत्पन्न होता है उसे कुलीन कहते हैं। तो इसका सही आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर ए। अब नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए सिक्सटी वन, हमें सजग रहकर देश के उन लोगों से बचाना है, देश को उन लोगों से बचाना होगा जो थोड़े से धन के लोभ में जयचंद हो जाते हैं। बोल्ड में मुहावरे का सही अर्थ क्या है? तो जयचंद हो जाना मुहावरे का सही अर्थ होता है देशद्रोही होना। जयचंद कौन था? जयचंद एक देशद्रोही था। तो इसका सही आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर बी। अब नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए सिक्सटी टू, मैंने एक बार उन्हें अपना अतिथि बनाकर टक्कर खाई है, किंतु फिर यह गलती मैं नहीं करूंगा। इसमें टक्कर खाई है मुहावरे का अर्थ क्या होगा? तो इसका टक्कर खाई है मुहावरे का अर्थ होगा नुकसान उठाना नहीं, कष्ट उठाना होता है। तो इसका सही आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर बी। अब नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए क्वेश्चन नंबर सिक्सटी थ्री, पुत्री का विवाह करके अजय के माता पिता गंगा नहा लिए। तो इसका सही आंसर होता गंगा नहा लिए मुहावरे का अर्थ क्या होगा? तो इसका सही आंसर होगा कार्य से निवृत्त होना। तो इसका सही आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर बी। अब देखिए नेक्स्ट क्वेश्चन सिक्सटी फोर, मूर्ख समझा जाने वाला मदन जब कक्षा में प्रथम आया तो उसके मित्रों ने जान लिया कि वह छुपा रुस्तम था। इसमें छुपा रुस्तम मुहावरे का अर्थ पूछ रहा है। तो छुपा रुस्तम मुहावरे का अर्थ क्या होगा आपका? व्यक्ति की वास्तविकता प्रकट होना, नई व्यक्ति की वास्तविकता प्रकट नहीं होती है वहाँ पे, गुप्त बात का प्रकट होना, छिपकर कार्य करने वाला और देखने में साधारण वास्तव में गुणी। तो इसका सही आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर डी। समय बीत जाने पे सिर पिटने से क्या लाभ? बोल्ड में सिर पिटने मुहावरे का अर्थ पूछा जा रहा है। तो इसका सही आंसर होगा पछताना, ऑप्शन नंबर बी। अब देखिए नेक्स्ट क्वेश्चन सिक्सटी सिक्स, लेखन कौशल के विकास में व्याकरण का महत्व है। बर्तनी संबंधी समस्याओं का समाधान करना सही है, विराम चिन्हों के गलत प्रयोग का समाधान करना, कठिन शब्दों के प्रयोग की समस्या। इसमें इसका सही आंसर हो जाएगा उपरोक्त सभी, all of the above, option number D. यहाँ पे देखिए शुद्ध बर्तनी आपको कहने ये फाइंड आउट करने कह रहा है, तो इसमें है क्या, इसका सही आंसर हो जाएगा क्वेश्चन नंबर सिक्सटी सेवन का देखिए तो आपका ज्योत्सना, यहाँ पे ऑप्शन नंबर सी आपका सही है, ज्योत्सना। सिक्सटी एट देखिए तो आपका हो जाएगा असस्व्यभी, तो इसका ऑप्शन ए सही होगा। सिक्सटी नाइन शुद्ध बर्तनी वाला शब्द पूछ रहा है, वही सेम क्वेश्चन है, तो सिक्सटी नाइन का सही आंसर हो जाएगा पूर्ण विचार, ऐसे लिखते हैं। देखिए ऑप्शन नंबर ए इसका सही होगा। सेवेंटी में देखिए कि ज्योतिषी है, तो ज्योतिषी सही आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर सी।
सॉरी ऑप्शन नंबर बी ज्योतिषी। तो अब नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। ये आपको बर्तन ही शुद्ध करने वाले क्वेश्चन है। देखिए आपके थर्टी मार्क्स क्वालिफाई करने के लिए लाना है तो कुछ कुछ स्पेशल टॉपिक पकड़ लीजिए जिसको आप कवर कर लीजिए, बाकी चीज़ें करते जाएंगे। एक एक बार वीडियो देख लीजिए, पांच सेट है आपके कवर हो जाएंगे। नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए सेवेंटी वन, निम्न में से कौन सा युग्म गलत है? तो इसका सही आंसर हो जाएगा, देखिए मुट्ठी गर्म करना, रिश्वत देना सही है, लुटिया डुबाना, सारा काम चौपट होना ये भी ये सही है, सब्ज बाग दिखलाना, हरा भरा करना ये गलत है। नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए, माई का लाल साहसी व्यक्ति, तो ये आपका इसका सही आंसर हो जाएगा option number C. Next question देखिए सेवेंटी टू, अंदर अंदर कड़ी में गुड़ पकना का अर्थ है, तो ये क्या हो जाएगा? इसका सही आंसर हो जाएगा गुप्त मंत्रणा करना, ऑप्शन नंबर बी इसका सही आंसर हो जाएगा। नेक्स्ट देखिए सेवेंटी थ्री, गांठ का पूरा मुहावरे का अर्थ पूछ रहा है, तो गांठ का पूरा मतलब मालदार होना, तो इसका सही आंसर हो जाएगा option number D. Next question देखिए सेवेंटी फोर, आग का अंधा नाम नयनसुख लोकोक्ति का अर्थ क्या है? तो गुण के विरुद्ध नाम होना इसका सही आंसर होगा, तो ऑप्शन नंबर ए इसका सही आंसर हो जाएगा। अब देखिए दूसरों के दोष देखने वाला कहलाता है, तो क्या हो जाएगा? चंद्रावेसी, तो इसका सही आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर बी। आलोचक जो होता है वो होता है गुण दोषों को विवेचना करने वाले को हम आलोचक कहते हैं, और दूसरे के दोष देखने वाले को चंद्रवेसी कहते हैं। तो आप देखिए नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए सेवेंटी सिक्स, जिसका ज्ञान इंद्रियों द्वारा जिसका ज्ञान इंद्रियों द्वारा हो सके उसको क्या कहते हैं? गोचर, और ना हो सके उसको अगोचर, तो इसका सही आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर बी। अब नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए सेवेंटी सेवन, जीतने की इच्छा जीतने की इच्छा के लिए शब्द है, तो इसका हो जाएगा जिजीविषा, तो इसका ऑप्शन नंबर ए सही हो जाएगा। सेवेंटी एट देखिए, जिसके विषय में ज्ञान ना हो तो क्या होगा? अज्ञात, तो इसका सही आंसर जो हो जाएगा ऑप्शन नंबर डी। अब देखिए ये गद्यांश दिए हुए हैं, इनको पढ़ के आपको आंसर करना है, ये बहुत ही इजी होते हैं, ये तो आप खुद से भी कर लेंगे। तो अगर आपको हमारा वीडियो पसंद आया हो तो इसे लाइक ज़रूर करें और सब्सक्राइब करें। अगर आपने हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए और अपने दोस्तों के साथ इसे ज़रूर शेयर कीजिए। Thanks for watching. साथ ही अगर आपको हमारे बहुत बच्चों के कमेंट्स आ रहे थे कि मैथ्स का वीडियो चाहिए, मैथ्स के लिए वीडियो चाहिए, तो मैथ्स का टॉपिक वाइज वीडियो हमारे चैनल पे उपलब्ध है, आप वहां से जाकर देख सकते हैं। और अगर आपको इस वीडियो का पीडीएफ चाहिए तो इसके लिए आप हमारे व्हाट्सएप ग्रुप पे जुड़े या इंस्टाग्राम ग्रुप पे जुड़े, वहाँ हमारे जितने भी वीडियोस डाले जाते हैं उसका पीडीएफ वहाँ पे अवेलेबल करा दिया जाता है, तो आप वहाँ से जाकर देख सकते हैं। आप पहले खुद से अटेम्प्ट करें, उसके बाद आप हमारे वीडियो वीडियो देखकर आप आंसर मैच कर सकते हैं और उसके एक्सप्लेनेशन भी देख सकते हैं। कुछ जो जिन लोगों ने सब्सक्राइब कर रखा है उन्हें तो पता आइडिया होगा, क्योंकि जीएस और जीएस जीएस के क्वेश्चंस का जो मॉडल टेस्ट पेपर है वो ऑलरेडी डेली बेसिस पे प्रोवाइड करा दिया जा रहा है, तो वो लोग देखते हैं। बट अगर आप हमारे चैनल पे नए जुड़े हैं तो जीएस के सारे वीडियो देखने के लिए आप हमारे प्लेलिस्ट में जाके विजिट कर सकते हैं, वहाँ से देख सकते हैं। साथ ही आपके प्रिपरेशन के लिए आप एक क्राइटेरिया बना के रखिए। जैसे साइंस के क्वेश्चन आते हैं तो कोई स्पेस स्पेसिफिक चैप्टर में आप पूरी तरह से कमांड नहीं कर पाते हैं। अगर बीस क्वेश्चन साइंस से आ रहे हैं तो बीस का बीस अटेम्प्ट कर ले और बीस का बीस सही हो जाए, ये थोड़ा मुश्किल हो जाता है। तो एक एवरेज बना के चले, सारे सब्जेक्ट के एवरेज बना के लेके चले कि नहीं हमारे साइंस से अगर बीस क्वेश्चन आ रहे हैं तो हम उसमें सोलह से सत्रह सही हो सके, हमारे मैथ्स के क्वेश्चन हमारे सही हो सके। तो उस हिसाब से अगर एवरेज सारे सब्जेक्ट पे आप अगर कमांड करेंगे तो वो आपको सक्सेस ज़रूर दिलाएगा। तो अगर आप करंट अफेयर का आज के डेट में सारे एग्जाम जितने भी एग्जाम्स हो रहे हैं उसमें करंट अफेयर का वेटेज बहुत ज़्यादा रह रहा है, तो आप करंट अफेयर के टच में ज़रूर रहें। हमारे चैनल पे भी करंट अफेयर का वीडियोस अवेलेबल करा दिया जा रहा है, तो आप उसे देखें और करंट अफेयर रखें, हमेशा प्रिपेयर रखें, ताकि आपके करंट अफेयर से बीस से बीस क्वेश्चंस तो होते ही होंगे, होते ही हैं, तो आप बीस में से कम से कम पंद्रह से सोलह वो आपका श्योर शॉर्ट क्वेश्चन हो जाएगा। जैसे जीएस में होता है कि कुछ क्वेश्चन कितना भी पढ़ लेने के बाद मिस हो जाता है, लेकिन मैथ्स साइंस के क्वेश्चन होते हैं, अगर आप उसे अच्छे से कवर करेंगे तो वो मिस नहीं होगा। तो आप इन चीज़ों को ध्यान में रखें। और हाँ, अगर आपको साइंस का अलग से वीडियो चाहिए तो आप कमेंट करके हमें ज़रूर बताएं और उसका लैंग्वेज ज़रूर बताएं कि आपको हिंदी में चाहिए या इंग्लिश लैंग्वेज में चाहिए, क्योंकि बहुत सारे बच्चों का साइंस जनरली वो इंग्लिश में पढ़ते हैं और जीएस वो हिंदी में पढ़ते हैं, बट साइंस वो इंग्लिश में पढ़ते हैं। तो आप हमें कमेंट करके ज़रूर बताएं कि साइंस का वीडियो अगर अलग से चाहिए तो उनका मीडियम क्या होना चाहिए, हिंदी या इंग्लिश। Thanks for watching. अगर आप हमारे वीडियो को लाइक सब्सक्राइब ज़रूर करें और दोस्तों के साथ इसे ज़रूर शेयर करें।